मैं डॉक्टर जनेश आज अब लोगों को इचिंग के वारे बताएं तो इचिंग जो है शरीर में बिना दानों का भी होता है इचिंग हो रहा है लोग मोचके रहते हैं दूसरा चैसा है कि दाना भोजाने के बार इचिंग होता है कि और पंपल से उसमें भी है रिंग वर्म है उसमें भी हुत है तो को इसमें बहुत सा भाइंट में केस होता है और सबस्क्राप ज्यादा प्लता है में प्लता है इस्प्रम मिल जाए हैं इसलम की मेरे काने का मतलब हो किसी इत्राइब का इचिन हो बहुत सारा बहुत कि लगनार्जी से इचिन होता है तो इस चीज़ को ध्याद देना कि कि हम इच इच हो रहा है तो तो आक भींदेकर मेटी के अगले मेटी देट करती हैं कि आप जैसे बिना दानों का इजिंग है तो इसमें बस आप दोलिकस 30 पावर का सुबह सांग 7 करें 12 पावर में दानों वाले इजिंग है रश्टा कुछ करें बस कॉमन कॉमन सा मेडिसीन बता रहे हैं जो बहुत ही इजी मेडिसीन है और बहुत ही बेटर बर करती है और हुआ है हम्योपाथिक में उप्सेशीर में तो इजिंग का बहुत सारा मेडिसीन है लेकिन ऑप मेडिसीन ग्राफ इज्टिंग करेंजिक जाने क्योंकि जाने जाने है तो आप पता ही ने चलेगा कौन मेडिसीन ले तो ओमियोपेथिक के बूप में 500 मेडिसीन कर ली जाए रेकिन माइप पॉइंट अभी दो मेडिसीन बहुत ही बेतर काम करती है तो दूलिकस बिना तानो का इचिन है तो दूलिकस अपले हैं तो उसके बहुत बेटर काम करती है उसके बाद अगर दाना वाला इचिन है तो अरश्टेक 200 आप लें बहुत ज्यादा उसमें बेदी चिन है डानो वाला है तो साथ में चिले सिया भी ले सकते हैं शुगा एक हैसाम को खान अंत्राल करके रखें नहीं तो एक दिन रस्टेंग में एक दिनी चिले सिया लें बहुत ही बेटर बड़कर करें लेकिन सब को खोड़के आप मेली इतना जाएं कि बिना दानों कीचिंग में डोजीगाज बहुत ही बेटर गाम करती है रश्टेक बहुत बहुत काम करती है अब किछिए भी टाइप बहुत ज्यादा खुरी हो बहुत ज्यादा कुरी हो तो उसमें इसीया भी चलता है जिब आइटीस भ लेकिन मेरा मकसद है आप लोग को बस सिंपल से दावा बताना जिसे आप घाय में भ्योग करें जिसे आप डोरिकस बताए बहुत बहुत बेटर मेडिसिन है अब इलर्जी है तो इसके बाद देखना पड़ेगा क्या है लेकिन ऐसे आप लेख सकते हैं डोरिकस थाटी बहुत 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 करते हैं अलस्टर दानों को लेकिन आप ड़ाइज को यह जो और जो किसी भी टाइब का इसे इचिंग में बहुत बेटर काम लाइज भाइज बाद पर लगाए कि ड्राइच इसे तो इचिंग का एक से एक हुमीप्रमी आप लेकिन इचिंग अगर सिंटम मिल यह खानने का मस रही मतलग यह सिंटम मिल गया प्लिकसिञ ईचिए दो यह ग्एंचिप्रिक दो शरै तो किसी वी टैप कर चीम को ना है कि सब परती नों पिकट अबस देकर देख करके तो 50 दभाया थो स्प्रून क्या वटा सकते हैं नहिंट बिना दानों के इची में तो दोड़ी रस्क है तो रश्टक एक ही खुराक ले और इसके बाद जिस दिन रस्टक लोग जिना उखवेद आ ले बिए से आप इची नेश्या ले रहा है अर इसके वाइल अप्राय के इसके वाइल लेकर का उसकर मसादिव लगा है बहुत ही बि लाइकन सब्स्वाइब करना ना प्रियर हो है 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 अलो फ्रेंड मैं डॉक्टर इनिस आज अब लोगं को इचीं के बारें बताएं तो इस इचींग जो है शरीर में बिना दानों का बहुता है इस पूरे शरीर में जींग हो रहा है लोग मोच ज़ता है दूसरा सिज है कि दाना पुस्जाना के बारेशंग स्कता है कि और लाइकन पिंप्ल्स है उसमें भी इचांग होता है बहुत सब букता है तो इसमें बहुत सरे हरे इचं के मेरे काने का मतलब हो किसी भी तैक का इचिंग को बनाने का इचिंग हो दाने का इचिंग हो इंपल्स हो रिंग वर्म हो शुराइशिस हो बहुत सारा बहुत कि इचिंग हो चीज को आपको ध्यान देना कि इस चीज से हम इचिंग हो रहा है तब जाकर कि आप भेते डिये सकते हैं और जैसे बिना दानों का इजिंग है उसमें बस आप दोलिकस 30 पावर का सुबह साम सेवन करें 12 पावर में दानों वाले इजिंग है रश्टा कुछ करें बस कॉमन कॉमन सा मेडिसीन बता रहे हैं जो बहुत ही इजी मेडिसीन है है बएत इन इत्रप्र करते हैं और है होम्योपेथिक में तो इचिंग का बहुत सारा कुछी तॉलियम होही है लेकिन पेटॉलियम है ग्रफाइटिस है इचीन असरी है बहुत सरा सूमनी मेडिसीन आप इचीन हम्यों अभी लेवल है है लेकिन। आप कोन मेडिform जाने हैं, तो सब्सक्रीफ मेडिसीन जाने हैं, ह। सल्सक्रीज। मेरी सम्म्य काज़ा है सुन्मैंद्रय य ह। थाほई जाने है। तो डूलिकरस बिना तानो का इचिन है तो डूलिकरस अपले हैं तो उस रोड में सुला सांखा है बहुत बेटर काम करती है उसके बाद अगर दाना वाला इचिन है तो तो अरश्टेक 200 आप लें कि बहुत ज्यादा उसमें देली चिन है डानो वाला है तो साथ में चिन इस्या भी ले सकते हैं सुब्वा एक हैसाम को खान अंत्राल के रखे रखे में और नहीं तो एक दिन रस्टेंग में एक देली चिन इस्या लें बहुत ही बेटर बढ़ करें लेकिन सब को छोड़के आ बढ़ने में बेटर काम करती है रश्टेंग दानो वालने काम करती है एक किसी भी टाइब बहुत ज्यादा अबुछ ज्यादा हूं तो उसमें चिन इस्या भी चलता है आप ट्रॉल्य में बिल्वा नोसर्ण को दो इसर दवाय बटें लेकिन लेकी टा मकसद है आप लोग को बस सिंपल सदावा बताना है जिसे आप रहे मिभ्योग करें इसे आप डोरिकस बताया है बहुत बहुतर मेडिस्टिन है इसे बेड़ का लें डोरिकस 30 पावर में सुभवत उपरसां कि ना तानों के विजिए अब इलर्जिक है अधर इलर्जी सीचिंग है तो इसके बाद तो फिर देखना पड़ेगा क्या है लेकिन ऐसे आप देख सकते हैं डोरिकस 30 पावर बेटर काम करते हैं अधर दानों काम करते हैं कि एजेक निउप्रैतिक में वायल है जो किसी भी टाइप का इचिंग में बहुठ ही बेटर काउपा करते हैं इसे आप वाले कपड़ से साफ कर देख नया है उसके बाद इपड वायल गो आवस बोहका पर लगया एँ तूर्स ट्राय वह बहुत बटर काम करते हैं कि आज हो आजय तो एचिंग का एक सब्ब्राइब मैं लिए लेकिन अगर शूंटब्र मिल गया काने का मतल है कि मतला है या सिंट्रम मिल गया तो और किसी भी टाइब का इचिंग का वोग्यों सरेब में पूरा इसे तो 50 दवाा है तो स्पृंट क्या रता सकते हैं अब से डूल दोने समय प्रचाए रहे हैं कि इना दानों के इसी जैसर लें लें है और थुझे में लें के दीजिन ले करने और इसके वाइल अगया यहां सो तो मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्स्राइब करना ना भूदिये